Hello everyone, welcome to new video. आज के इस वीडियो हम लोग प्रतिशत के बेसिक सवाल सीखेंगे, यानी प्रतिशत को शुरू से सीखेंगे, हमको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो इसमें आज आपको क्या क्या बताया जाएगा, प्रतिशत को भिन्न में बदलना, भिन्न को प्रतिशत में बदलना, प्रतिशत को दशमलव में बदलना, दशमलव को प्रतिशत में बदलना तथा अन्य कुछ प्रमुख सवाल प्रतिशत के और आपको बताए जाएंगे। बातें समझ में आ गई हैं कि नहीं? तो कर्म ही पूजा है, तो डटे रहिएगा रफ कॉपी लेकर, बातें समझ में आ रही होंगी तो लिखते हुए पढ़ते हुए चलिएगा। मान लीजिए कहीं पर हो तो वीडियो सेव करके घर पे देखिएगा, क्या दिक्कत है। तो चलिए आज प्रतिशत को निपटा दिया जाए, क्योंकि बड़े दिन से हम लोग प्रतिशत को सोच रहे थे कि अच्छे से कवर किया जाए जिसमें कुछ प्रतिशत के महत्वपूर्ण प्रश्न मिल जाएं। वैसे छोटे छोटे प्रश्न बताए जा रहे थे, तो चलिए ध्यान से पढ़ते हैं और आज प्रतिशत को क्या कर देंगे, निपटा देंगे। बचेगा जो pratishat Labh hani होता है उसको दूसरे वीडियो में बताया जाएगा, क्योंकि आज का वीडियो काफी बड़ा होगा। यहाँ पर देखिए पूछा है कि प्रतिशत क्या होता है। सबसे पहले इस चीज को हम लोग समझते हैं। प्रतिशत वह भिन्न होता है जिसका हर क्या होता है, सौ होता है। जैसे यहाँ पर मैं लिख दूं बीस बटे क्या लिख दूं, सौ लिख दूं। मैंने बोला कि प्रतिशत क्या होता है, वह भिन्न होता है जिसका हर क्या होता है, सौ होता है। तो बीस बटे सौ क्या है, भिन्न में, और जिसका हर क्या हो, सौ, इसका हर क्या है, सौ है, यानी यह प्रतिशत में है। बातें समझ में आई? अब कैसे जरा चीज को समझो। जैसे बीस बटे सौ लिखा हुआ है तो बीस है तो बीस लिख लो, अगर नीचे से सौ हटेगा तो यहाँ पर प्रतिशत के रूप में लिखा जाता है। और इसी तरह से अगर कहीं पर बीस प्रतिशत लिखा हुआ है तो बीस है तो बीस लिखो, प्रतिशत का चिन्ह हटेगा तो नीचे क्या सौ लिखा जाएगा। बात ये समझ में आ गई। इसी तरह से अन्य उदाहरण मैं आपको लेके समझाता हूं। जैसे यहां पर लिख दूं पचहत्तर बटे सौ। अब यह देखो पचहत्तर बटे सौ क्या है, भिन्न में है, और जिसका हर क्या हो, सौ हो, इसका हर सौ है, तो यह क्या है, प्रतिशत में है। कैसे, पचहत्तर है तो इसे हम लोग पचहत्तर लिखेंगे, नीचे से सौ हटेगा तो यहाँ पर पचहत्तर के सामने प्रतिशत के रूप में लिखा जाएगा। अगर कहीं पे पचहत्तर प्रतिशत लिखा है तो अगर प्रतिशत का चिन्ह हटाओगे तो इसे पचहत्तर बटे सौ लिखोगे। मजा आ गया कि नहीं? तो प्रतिशत क्या है, प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर क्या होता है, सौ होता है। और प्रतिशत के अन्य भी अन्य भी तरीके से आप परिभाषित कर सकते हैं। अब यहाँ पर प्रतिशत का चिन्ह कैसा होता है बाबू, प्रतिशत का चिन्ह इस तरह से होता है। जैसे यहाँ पर मैं पैंतीस लिख दूं और पैंतीस के सामने इस तरह से चिन्ह लगा दूं तो इसे हम लोग पैंतीस प्रतिशत कहेंगे। अगर मान लो प्रतिशत का चिन्ह हटा दोगे तो इसे हम लोग सिर्फ पैंतीस बोलेंगे। मजा आया कि नहीं चीजों को सीख करके? काम मिट गया यार, यहाँ पर हम कुछ लिखे थे मिट गया, चलो कोई बात नहीं। अब यहाँ पर कुछ उदाहरण हैं आपको समझा रहा हूं। जैसे 20 परसेंट, साठ परसेंट, पचहत्तर परसेंट, इस तरह से हम क्या करते हैं, इनको पढ़ते हैं। अगर 20 परसेंट है तो इसे हम लोग 20 लिखेंगे, प्रतिशत का चिन्ह हटेगा तो नीचे 100 लिखा जाएगा, 20 बटे सौ।
साठ परसेंट को हम लोग क्या लिख सकते हैं, साठ बटे सौ लिख सकते हैं। पचहत्तर परसेंट को हम लोग पचहत्तर बटे सौ लिख सकते हैं। उसी तरह से बीस, बीस बटे सौ कहीं पे लिखा है तो इसे हम लोग सौ हटेगा तो यहाँ पर प्रतिशत के रूप में लिखा जाएगा। साठ बटे सौ है तो इसे हम लोग क्या साठ प्रतिशत लिख सकते हैं। पचहत्तर बटे सौ है तो इसे हम लोग पचहत्तर प्रतिशत लिख सकते हैं। मजा आ गया होगा कि प्रतिशत किसे कहते हैं, प्रतिशत का चिन्ह क्या होता है, कैसे बदला जाता है, ये सारी चीजें समझ में आ गई। अब चलिए हम लोग चलते हैं अपने तीर कमान धनुष लेके युद्ध में। युद्ध में चलने का मतलब अब हम लोग सवालों से मुलाकात करेंगे, तब न लड़ेंगे तब न मजा आएगा कि हम लोग सीखे हैं कि नहीं लड़ाई वड़ाई करना, बस डायरेक्ट मैदान में कूद ही गए। अब यहाँ पर सवाल है, भिन्न को प्रतिशत में बदलिए, काफी अच्छे से है, तैयारी हमारी हुई है, हमने प्रतिशत किसे कहते हैं ये चीज को समझा, प्रतिशत कैसे उल्टा पलटा जाता है इसको समझा, तो मैदान में उतर गए हैं, सवाल है हमारे सामने, लड़ लेते हैं। प्रतिशत को क्या कर, अरे सॉरी भिन्न को क्या करना है, प्रतिशत में बदलना है। तो पहले नियम कानून थोड़ा सीख लो। अगर किसी भी भिन्न को प्रतिशत में बदला जाता है तो उसमें सिर्फ हम सौ से गुणा कर देते हैं। मजा आया कि नहीं? इसका बेसिक तरीका भी बताएंगे। जैसे देखो तीन बटे बीस है, ये भिन्न में है, तो किसी भी भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए उसमें हम सिर्फ सौ से इस तरह से गुणा कर देंगे। अब बीस से सौ को काटो, बीस एक के बीस, बीस पंचे सौ हो जाएगा, पांच का गुणा तीन में करोगे पांच तीन कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। पंद्रह के सामने प्रतिशत का चिन्ह लगा दो, यही आपका उत्तर हो जाएगा। ये तरीका है, सिखाया जाता है, लेकिन इसका बेसिक तरीका जानते हो क्या होता है, उस चीज को सीखो, मजा आएगा। जैसे देखो हमसे क्या बोला था, तीन बटे बीस है, तीन बटे क्या था, बीस है, इसको क्या प्रतिशत में बदलो। तो प्रतिशत में बदलने के लिए हम क्या करेंगे, ऊपर भी सौ से गुणा करते हैं और नीचे भी सौ से गुणा करते हैं। तो बस ध्यान रखना, जो नीचे वाला सौ से गुणा करेंगे उसको किसी भी संख्या से काटे पीटेंगे नहीं। अब हम क्या करेंगे, बीस से सौ को काटेंगे, ऊपर वाले को बीस इक्के बीस, अब बीस पंचे सौ हो जाएगा, पांच का गुणा तीन में करोगे पांच तीन पंद्रह हो जाएगा। अब नीचे क्या है, बटे में सौ है तो सौ लिख लेना। अब पंद्रह बटे सौ लिखा है तो पंद्रह लिखना, और नीचे से सौ हटेगा तो यहाँ पर प्रतिशत के रूप में लिखा जाएगा, ये हो गया पंद्रह परसेंट। और यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर हमने बीस से सौ को काटा, बीस पंचे सौ, पांच का गुणा तीन में के लिए पंद्रह आया था, लेकिन ये प्रतिशत का चिन्ह हम अपने मन ने लगा दिए तो ये गड़बड़ी है ना। लेकिन ऐसा कर दोगे तो गलती नहीं होगा, कोई गलत नहीं काटेगा, उतना मान लिया जाता है। लेकिन बेसिक तरीका बभनी यही है, इसी तरीके से किया जाता है सवाल, समझ में आया कि नहीं। अब हम बदलते हैं बीस बटे चालीस को क्या करते हैं, प्रतिशत में बदलते हैं। भिन्न में दिया हम प्रतिशत में बदल देंगे, जब हमको मालूम है कैसे बदला जाएगा तो हम बदल नहीं लेंगे, ले लेंगे। बीस बटे चालीस है तो इसमें हम लोग सौ से गुणा कर देंगे। अब यहाँ पर देखो जीरो से क्या हो जाएगा, जीरो से कट जाएगा, दो से चार काट देना, दो के दो, दो दूना चार हो जाएगा। अब इस दो से हम लोग सौ को काटेंगे, दो के दो, दो पंचे दस, आगे शून्य शून्य लिख दो, आया है कितना, पचास आया है, नीचे सब कुछ कट पिट चुका है, तो बस पचास के सामने प्रतिशत का चिन्ह लगा दो, यही आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। मजा आ रहा होगा, खूब मजा आ रहा होगा। चलिए आगे, पाँच बटे दस है, ये भिन्न में इसको प्रतिशत में बदलना है तो सौ से गुणा करेंगे। अब यहाँ पर जीरो से क्या हो जाएगा, जीरो कर जाएगा, दस का गुणा पाँच में करेंगे दस पचे पचास हो जाएगा। सब कुछ कट पीट चुका है, गुणा भी हो चुका है, तो बस पचास के सामने प्रतिशत का चिन्ह लगा लो, यही क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। अब यहाँ पर नब्बे बटे सौ है, इसको हम क्या करते हैं, एस डब्ल्यू दे देते हैं। इसको आपको घर पे करना है, इसको नोट कर लो रफ कॉपी पे, समझ में आई बात है कि नहीं। चलिए अब अगले मैदान में, पहला आप, पहला मैदान आप क्रॉस कर लिए, पहला आप युद्ध जीत लिए हो। अब आते हैं हम लोग दूसरे की तरफ। दूसरा देखिए क्या है, प्रतिशत को भिन्न में बदलिए। अब क्या है, प्रतिशत है, उसको क्या करना है, भिन्न में बदलना है। अब इसका भी नियम कानून आपको सिखा देते हैं, तब मैदान में कूदा देंगे आपको, ये भी जीत जाओगे आप। यहाँ पर देखो प्रतिशत को अगर भिन्न में बदलना हो तो क्या किया जाएगा, साठ परसेंट लिखा है, पंद्रह परसेंट लिखा है, पचहत्तर परसेंट लिखा है, तो किसी भी प्रतिशत को अगर भिन्न में बदलना हो तो क्या किया जाता है, साठ है तो साठ लिख लो, प्रतिशत का चिन्ह हटेगा तो नीचे बटे में सौ लिखा जाएगा। अब इसे काट पीट के सरल कर लो, जीरो से जीरो कट जाएगा, छः दस काटो, दो तीन छः हो जाएगा, दो पंचे दस हो जाएगा, तो तीन बटे पाँच आया है, तो तीन बटे पाँच यही आपका क्या होगा, उत्तर होगा। हमसे बोला था कि बाबू प्रतिशत को जरा भिन्न में बदल दो, तो साठ परसेंट था उसको हमने भिन्न में बदला तो कितना आया, तीन बटे पाँच आया। मजा आया कि नहीं? पहला द्वार तोड़ दिए, दूसरे द्वार में कुदाए हैं, ये भी तोड़ ताड़ के निकल जाओगे। पंद्रह परसेंट है तो इसे हम लोग पंद्रह लिखेंगे, प्रतिशत के चिन्ह हटेगा, बटे में सौ लिखा जाएगा। पंद्रह बटे सौ को काट पीट दो, पाँच तिहाई पंद्रह हो जाएगा, पाँच दूना दस यानी बीस पंचे सौ होगा, तीन बटे बीस कटेगा नहीं, यही तीन बटे बीस आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। हाँ, अब अगला प्रश्न है, पचहत्तर परसेंट है, पचहत्तर परसेंट है, पचहत्तर लिखो, प्रतिशत का चिन्ह हटेगा, बटे में सौ लिखा जाएगा, ये पाँच से कट जाएगा, तो पाँच से काटोगे तो पंद्रह पचे पचहत्तर होता है, तो पाँच पंद्रह में क्या पचहत्तर कटेगा। अब यहाँ पर पाँच से सौ को काटोगे कितनी बार में कटेगा, बीस बार में कटेगा। अब अभी भी ये कट जाएगा, पाँच तिहाई पंद्रह हो जाएगा, पाँच चौके बीस हो जाएगा, तीन बटे चार आया है, तीन बटे चार इसका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। अगर इसे हम लोग पंद्रह से काट डायरेक्ट काटते तो पंद्रह पंद्रह नब्बे, पंद्रह से डायरेक्ट नहीं करता, इसीलिए हम लोग इसे पाँच से काटे हैं, आराम से कट चुका है। पच्चीस से डायरेक्ट काटते तो कट जाता, पच्चीस से डायरेक्ट कैसे काटते, जब पच्चीस का टेबल आपको याद रहता तब। जैसे पच्चीस से अगर इसको डायरेक्ट काटते तो कितना मजे से कटता, जरा ध्यान दो। पचहत्तर था, पचहत्तर लिखे, प्रतिशत का चिन्ह हटे बटे में सौ लिखे, और पच्चीस का टेबल याद रहता तो कितना मजा आता, जैसे हमको याद है आपको भी याद हो जाएगा। पच्चीस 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 दूनी पचास, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, तीन बटे चार आया कि नहीं, तो तीन बटे चार आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। तो किसी भी सवाल को लगाने के लिए, कैलकुलेशन फास्ट करने के लिए कम से कम आप पच्चीस तक का टेबल याद कर लो, मना मन फटाफट लगाते जाओगे, क्या मजा आएगा। जब सव, जब सवाल को लगाने के लिए आपको उतारा जाएगा ना, कापी ऐसे भरेगा जैसे कि कोई तूफान जा रहा हो। बस पहाड़ा याद रहना चाहिए और नियम कानून भी थोड़ा आना आना चाहिए, ये नहीं कि बस पहाड़ा याद है बड़बड़ा रहे हैं, नियम कानून कुछ पता नहीं है। माइनस तीन माइनस दो करने को आ जाए तो हम प्लस कर देते हैं और गलती हो जाएगा।
चलिए सोलह प्रतिशत है, सोलह प्रतिशत को आपको क्या करना है भैया, आपको भिन्न में बदलना है। तो भिन्न में बदलना है तो इसे हम सोलह बटे क्या लिखेंगे, सौ लिखेंगे। अब इसे आप काट पीट के सरल कर लेना, चाहूँ तो एच डब्ल्यू दे दूं या चाहूँ तो यहीं पे निपटा दूं। चलिए इसको यहीं पे निपटा दिया जाए। दो किससे कटेगा, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, दो से काटोगे दो पंचे दस पचास हो जाएगा, अभी भी दो से कट जाएगा। अब इसे हम काटेंगे दो चौके कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, दो से काटोगे दो दूना चार, दो पंचे दस। अब चार बटे पच्चीस किसी से कटेगा नहीं, तो चार बटे पच्चीस यही आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। तो जब भी ऐसा प्रश्न पूछा जाए ऐसी तरह से कर देना। चलिए अगला प्रश्न कराते हैं। अगला प्रश्न है, और अगले प्रश्न को हम लोग कैसे सीखेंगे जरा ध्यान देना। यानी थर्ड थर्ड बार आप लड़ने जा रहे हो, प्रतिशत को दशमलव में बदलना है, प्रतिशत है इसको अब दशमलव में बदलना है, ध्यान देना। वो अभी आपने प्रतिशत को भिन्न में बदलना सीखा है, अब आपको सिखाया जा रहा है कि अगर प्रतिशत आ जाए उसको बभनी दशमलव में बदलना हो तो कैसे बदलोगे। अब यहां पर ध्यान दो, दस प्रतिशत है तो किसी भी प्रतिशत को दशमलव में बदलने के लिए सबसे पहले उसको भिन्न में बदलना पड़ता है। नोट कर लो, नोट कर लो, दिमाग में बैठा लो। किसी भी प्रतिशत को दशमलव में बदलने के लिए सबसे पहले हम उसको भिन्न में बदलेंगे। कैसे बदलेंगे जरा ध्यान दो। दस परसेंट है तो इसे दस लिखो, प्रतिशत का चिन्ह हटेगा, बटे में सौ लिखा जाएगा। अब यहाँ पर देखो हम दस में क्या करेंगे, सौ से भाग देंगे, तो एक शून्य दो शून्य है, तो एक शून्य एक दो अंक के बाद यानी एक अंक दो अंक के बाद दशमलव लगेगा। तो यहाँ पर जीरो एक है तो जीरो एक इस तरह से लिख लो। अब यहाँ पर दो शून्य था तो दो अंक के बाद यानी यहाँ पर दशमलव लगेगा, और इसके सामने कोई भी संख्या नहीं है तो जीरो लिख लो, जीरो दशमलव एक शून्य इसका क्या होगा, उत्तर होगा। उसी तरह से साठ परसेंट लिखा है तो इसे हम लोग क्या लिखेंगे, साठ बटे सौ लिखेंगे। अब साठ में हम लोग सौ से भाग देंगे तो एक अंक दो अंक के बाद दशमलव है, तो एक अंक दो अंक के बाद दशमलव आएगा यानी दशमलव सिक्स शून्य, और दशमलव इधर कोई भी संख्या नहीं तो आप शून्य लिख लो, यही क्या होगा, उत्तर होगा। मजा आ रहा है कि नहीं, सब मजा आएगा, बस आप मजे में मजा लो तब ना मजा आएगा। अब यहाँ पर बीस परसेंट है, इसे हम लोग बीस बटे क्या सौ लिखेंगे। अब जरा ध्यान दो, दो अंक के बाद दशमलव है तो इसे हम लोग जीरो दशमलव दो शून्य लिख देंगे और बोलेंगे यही हमारा उत्तर है। कैसे लिख देंगे, क्योंकि हमें पता है कि अगर हम बीस में सौ से भाग देंगे, दो शून्य है तो दो अंक के बाद दशमलव लगेगा, तो दो अंक के बाद लगाए कि नहीं लगाए, लगाए हैं। अब वहाँ पैंतीस परसेंट है तो इसे हम लोग क्या लिखेंगे, पैंतीस बटे सौ लिखेंगे। दो अंक के बाद दशमलव लगाएंगे, एक अंक दो शून्य है तो दो अंक के बाद लगाएंगे, तो इसे जीरो दशमलव तीन पाँच लिखेंगे और यही हमारा क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। चलिए अब तीसरा वार आप लड़ चुके, चौथे पड़ाव में लेकर चलते हैं। चौथा क्या है हमको खुद ही नहीं पता है, अब देखते हैं क्या है। बोला है कि दशमलव को क्या करना है, प्रतिशत में बदलना है। बदला ले लिया, अभी आपने प्रतिशत को दशमलव में बदला था ना, अब आपसे बदला ले लिया। बोल रहा है कि दशमलव को प्रतिशत में बदल के दिखा। अब हम दिखाते हैं, क्यों नहीं दिखाएंगे, जब आता है तो दिखाया क्यों नहीं जाएगा। अब यहाँ पर देखो दो दशमलव पाँच है, इसको प्रतिशत में बदलना है, तो किसी भी दशमलव को अगर प्रतिशत में बदलना है तो सबसे पहले उसको भिन्न में बदलना पड़ेगा। जब तक भिन्न में बदलोगे नहीं तब तक वो बदलेगा नहीं। अब यहाँ पर दो दशमलव पाँच है तो इसे हम लोग इस तरह से दो दशमलव पाँच को दो पाँच लिखेंगे, यानी ये पच्चीस है।
एक अंक के बाद दशमलव है तो यहाँ पर हम एक शून्य लगाकर एक लिख लेंगे, यानी पच्चीस बटे दस इसे लिख चुके हैं। अब यह क्या हो चुका है, भिन्न में आ चुका है। तो किसी भी भिन्न को अगर प्रतिशत में बदलना तो मैंने यह नियम क्या बताया था, उसमें सौ से गुणा कर देना। तो हम क्या करेंगे, इसमें सौ से गुणा कर देंगे। अब जीरो से जीरो कट जाएगा और पच्चीस का गुणा दस में करोगे दो सौ पचास आएगा, इसी के सामने प्रतिशत का चिन्ह लगा देना, यही आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। क्यों बताया ना, तो बदला अगर जब कोई लेता है तो बड़ी सोच समझ के लेता है और उस बदले को पूरा करना आपका काम है। बारह दशमलव दो पाँच है, बोला है कि ये दशमलव में इसको प्रतिशत में बदलो। हम क्या करेंगे, बारह दशमलव दो पाँच है तो इसे हम बारह सौ क्या पच्चीस लिख लेंगे, यानी बारह दो पाँच लिख लेंगे। बटे में एक अंक दो अंक के बाद दशमलव तो दो शून्य लिखकर एक लिख लेंगे। अब बारह सौ पच्चीस बटे सौ है यानी भिन्न में है, इसको क्या करना है, प्रतिशत में बदलना है। तो इसको अरे यार सारा माइक था, माइक का तार हमारे पैर में बजने लगा, हम सोचे सांप हो पा गया है, क्योंकि आजकल सावन का मौसम चल ही रहा है, हम तो डर ही गए कि दर्शन न हो गया है। अब यहाँ पर देखो बारह दशमलव दो पाँच इसे हमने बारह दो पाँच बटे सौ लिख लिया। बातें समझ में, मैंने क्या बताया था, अगर कोई भी भिन्न है और बटे में सौ लिखा हुआ है तो उसे हम प्रतिशत में कैसे लिखेंगे, बस जो संख्या ऊपर लिखी है बारह दो पाँच लिखेंगे और ब, ब, नीचे से सौ अगर हटेगा तो इसके सामने प्रतिशत के रूप में लिख दिया जाएगा। यही बारह सौ पच्चीस एक हजार दो सौ पच्चीस परसेंट इसका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। सब समझ में आया। अब सात दशमलव पाँच है तो इसे हम लोग पचहत्तर लिखेंगे, एक अंक के बाद दशमलव है तो एक शून्य लगाकर एक लिखेंगे। अब ये पचहत्तर बटे दस है, अब यहाँ पर पचहत्तर बटे दस है, मान लो अगर ये पचहत्तर बटे सौ होता तो हम पचहत्तर लिखकर इसके सामने प्रतिशत का चिन्ह लगाते, लेकिन ई ना पचहत्तर बटे दस है तो किसी भी भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए उसमें हम सौ से गुणा करेंगे, जीरो से जीरो कर जाएगा, पचहत्तर गुणे दस करोगे सात सौ पचास आएगा, इसी के सामने परसेंट का चिन्ह लगा दो, यही उत्तर हो जाएगा। उसी तरह से बीस दशमलव पाँच है, इसको हम लोग दो सौ पाँच बटे क्या लिखेंगे, एक, एक अंक के बाद दशमलव तो एक शून्य लगाकर एक लिखेंगे। अब इसी में हम लोग सौ से गुणा कर देंगे, जीरो से जीरो कर जाएगा, दो सौ पाँच का गुणा दस में करोगे कितना हो जाएगा, दो सौ पचास हो जाएगा। अब इसी के सामने परसेंट का चिन्ह लगा दो, यही उत्तर हो जाएगा। हमसे यही बोला था ना कि दशमलव दशमलव को प्रतिशत में बदलो, हमने बदल बदल के दिखा दिया, वो खुश हो गया। तो चलिए अब ले चलते हैं फिर से आपको अगले पड़ाव की तरफ। अगला क्या है, अगला कह रहा है खत्म हो गया, खत्म हो गया। जो आपको बताया जा रहा था कि प्रतिशत को दशमलव में बदलो, दशमलव को प्रतिशत में बदलो, प्रतिशत को भिन्न में बदलो, भिन्न को प्रतिशत में बदलो, प्रतिशत को किसी में बदलो, चाहे जिसमें बदल दो, सब आप बदलना सीख गए। अब आपको लेके चलते हैं बड़े मैदान की तरफ। समझ में आ रही बातें कि नहीं? बस आप उतना सब कुछ सीख लियो तो ये सब तड़ातड़ लगाते जाओगे, बस थोड़ा सा ध्यान देना। बोला है कि 500 का 35% कितना होगा, कैसे होगा जानते हो? ऐसे सवाल कैसे लगाए जाते हैं जानते हो? आपको पता है, बस मैं बताऊंगा आप फट से लगाओगे।
500 का 35 परसेंट, बस 500 लिखा तो 500 लिख लो। का का मतलब होता है गुणा, 35 परसेंट का मतलब होता है 35 परसेंट का चिन्ह हटाओगे तो बटे में 100 लिखा जाएगा। बोला है कि 500 का 35 प्रतिशत कितना होगा, तो आप कैसे बताओगे जरा ध्यान देना। बस काटा पीटी कर लो ना, क्या दिक्कत है, दो जीरो से दो जीरो कर जाएगा, पाँच गुणा पैंतीस कर लो, पाँच पच्चीस पच्चीस हो जाएगा, हासिल दो, पाँच तीन पंद्रह सोलह सत्रह एक सौ पचहत्तर। तो हमसे बोला था कि 500 का 35 परसेंट कितना होगा, तो 175 होगा। कितना होगा, 175। अगर यहीं पे बोला होता कि 500 रुपया का, 500 रुपया का 35 परसेंट कितना होगा, तो 175 रुपया होता। कितना, 175 रुपया होता। अब बोला कि 200 का 20 परसेंट कितना होगा, अब तो इसको लगा ही लोगे क्यों, फटाक से लगाओ कि नहीं, लगा लो। हाँ चलो हमारे साथ लगाओ, देखो कौन लगाता है। 200 गुणे कितना हो जाएगा, 20 बटे कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो से दो जीरो कर दिया, बीस गुना कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। ये क्या होगा, उत्तर होगा। हमको लगता है कि आप हमसे तेज ही लगा लिए होगे, क्यों। चलिए हम एक बार चेक कर लेते हैं। अब यहाँ पर 200 का 20 परसेंट जब हमसे बोला था तो हम क्या करेंगे, 200 इस तरह से लिखेंगे। का का मतलब क्या होता है, गुणा होता है। 20 परसेंट का मतलब होता है 20 बटे क्या होता है, 100 होता है। दो जीरो से दो जीरो कर जाएगा, 20 का गुणा दो में करोगे 20 दूना कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। तो 200 का 20 परसेंट कितना होगा, 40 होगा। अगर यहीं पर पूछा होता 200 किलोग्राम का, 200 किलोग्राम का 20 परसेंट कितना होगा, तो 40 किलोग्राम होगा। कितना होगा, 40 किलोग्राम। कुछ भी यहाँ पर रख के पूछता 200 रुपया का, 200 रुपया का 20 परसेंट कितना रुपया होगा, तो हम क्या बताते, 40 रुपया होगा। बातें समझ में आ रही है कि नहीं? तो कैलकुलेशन आप फास्ट लगाना सीखो। वैसे ये वाला कैलकुलेशन फास्ट आप किए होगे उम्मीद है, अगर नहीं कर पाए होगे तो करना, धीरे धीरे आएगा। क्या धीरे धीरे आएगा, पछताओ मत, धीरे धीरे लगाओगे सब आ जाएगा। समझ में आ रहे हो कि नहीं? जब आप पैदा हुए तो थोड़ी ना कोई चलना सीख गया था। अगर मान लो कोई जानवर का भी बच्चा पैदा होता है तो पहले उठता है, गिरता है, फिर उठता है, फिर गिरता है, वो एक के दिन में चलना ससुरा सीख जाता है। लेकिन लेकिन जो आदमी का बच्चा होता है वो बड़े दिन लगाता है। तो इसीलिए पढ़ने लिखने में भी थोड़ा दिन तो लगेगा ही, लगातार पढ़ते जाओ देखो। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न है कितना प्रतिशत होगा, ये हमसे पूछ रहा है, कितना प्रतिशत होगा। तो जो देखो ये इस टाइप के सवाल ऐसे होते हैं जैसे आप परीक्षा देते हो, 500 का पूर्णांक होता है, उसमें आप 200 नंबर पा गए तो पूछा जाएगा कितना परसेंट पाए हो, तो इससे सवाल में सीख लेना निकालना। अब यहाँ पर बोला है कि 500 में से 40, 400 कितना होगा, यानी 500 क्या हो जाएगा बाबू, पूर्णांक हो जाएगा, और 400 कितना हो जाएगा आपका नंबर हो जाएगा। तो देखो इसका निकालने का सूत्र क्या होता है, नंबर नंबर बटे क्या होता है, पूर्णांक गुणे क्या होता है, 100 होता है। बस इसी फार्मूले पर रख दोगे ये सारे सब सवाल निकल जाएंगे, आराम से निकल जाएंगे। अब 500 में से 400 कितना होगा, तो 400 क्या हो जाएगा नंबर। इसमें ध्यान देना छोटी वाली संख्या हमेशा ऊपर लिखी जाती है और जो पूर्णांक बड़ी संख्या होती है उसे हमेशा नीचे लिखा जाता है, बस उसी में 100 से गुणा करके निकाल लिया जाता है। अब 400 है, नंबर है तो 400 लिखो, पूर्णांक मैंने बड़ी संख्या को क्या बोला, नीचे लिखा जाता है। इसमें सौ से गुणा करना है तो सौ से गुणा कर लो, दो जीरो से दो जीरो कर जाएगा, पाँच से हम इसको काट देंगे, पाँच अट्ठे चालीस हो जाएगा, यहाँ पर एक जीरो बचा है तो एक जीरो लिख लेंगे, अस्सी, बस अस्सी के सामने परसेंट का चिन्ह लगा दो, यही आपका उत्तर हो जाएगा। क्यों? अब यहाँ पर 200 में से 150 कितना प्रतिशत होगा, ये चीज बताना है। तो मैंने आपको क्या बताया था, छोटी संख्या हमेशा ऊपर लिख लेना, बड़ी संख्या हमेशा नीचे लिख लेना। अब बोला है कितना परसेंट होगा, इसी में 100 से गुणा कर देना, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, दो से इसको काटेंगे, दो सते कितना हो जाएगा चौदह, अब बचेगा एक, दो पंचे दस, यानी पचहत्तर आ चुका है, पचहत्तर के सामने परसेंट का चिन्ह लगा दो, यही आपका उत्तर हो जाएगा। मजा आया कि नहीं? बस इसी तरह से सीखते रहो, खेलते रहो, कूदते रहो, सब सीख जाओगे। अगला है कितना होगा, ये बोल रहा है कितना होगा। अभी मैं कुछ देर पहले जो सवाल बता रहा था उसी पे आधारित है। ये बोल रहा है कि सौ रुपए का बारह परसेंट कितना होगा, यानी सौ रुपया है उसका बारह परसेंट रुपया कितना होगा, यही चीज निकालना है। सौ रुपए का बारह परसेंट, सौ है तो सौ लिखो। अब का का मतलब होता है गुणा, बारह परसेंट का मतलब होता है बारह बटे कितना सौ। अब यहाँ पर क्या बोला है कितना होगा, तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, तो यहाँ पर बारह बचा है तो बारह होगा। सौ रुपए का बारह परसेंट कितना होगा, बारह रुपया होगा। कितना होगा, बारह रुपया। इसी तरह से निकाला जाता है। अगर मान लो आपसे पूछ दिया होता कि सौ रुपए का, सौ रुपए का पैंतीस परसेंट कितना होगा, अब यहाँ पर सौ रुपए का पैंतीस परसेंट निकालते तो सौ गुणे कितना होता, पैंतीस बटे सौ होता, दो जीरो से जीरो कट जाता, पैंतीस रुपया होता। बातें समझ में आई? चलिए साठ किलोग्राम का चालीस परसेंट कितना होगा, तो साठ किलोग्राम है तो साठ गुणे का का मतलब होता है गुणा, चालीस परसेंट का मतलब चालीस बटे सौ होता। अब यहाँ पर एक जीरो से इसको हम काट देते, दो दूना चार हो जाता, दो पंचे कितना हो जाता, दस हो जाता। पाँच से हम साठ को काट देते, पाँच एक के पाँच हो जाता, और इसके बाद कितना हो जाता, यहाँ पर बचता दस, पाँच दूना दस। अब बारह दूना कितना हो जाएगा, चौबीस। तो साठ किलोग्राम का चालीस परसेंट कितना होगा, चौबीस किलोग्राम होगा। कितना, चौबीस किलोग्राम। बस इसी तरह से निकालते जाओगे, फटाफट आता जाएगा। जब आप सीखोगे तभी तो निकाल पाओगे, जब सीखवाए नहीं करोगे तो कहाँ से निकाल पाओगे। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। अभी नौ दस ग्यारह बारह अभी चार टाइप के प्रश्न बचे हुए हैं, लेकिन मस्त मस्त हैं, सब सीखते चलोगे आराम से, मजा लेते हुए चलो, क्या दिक्कत है। अब जो प्रश्न आएंगे मजा आएगा। यहाँ पर बढ़ा हुआ प्रतिशत निकालना है, बढ़ा हुआ प्रतिशत यानी कुछ मुनाफा हुआ है किसी का, किसी का कुछ फायदा हुआ है। यहाँ पर बोल रहा है कि डीजल का मूल्य सत्ताईस रुपया, सत्ताईस दशमलव पाँच रुपया प्रति लीटर था, अब उसका मूल्य बढ़कर तैंतीस रुपया प्रति लीटर हो गया है। डीजल का मूल्य, डीजल का मूल्य में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है इसको बताना है। तो पेट्रोल पंप वालों का फायदा है, हम लोगों का घाटा हो जाएगा। क्यों?
डीजल बढ़ गया है तो घाटा हम लोगों का हो गया, पेट्रोल पंप वालों का फायदा हो गया है। अब जब भी ऐसा सवाल आपके सामने आएगा तो कैसे निकालोगे, हंसने से तो काम चलेगा नहीं। यहाँ पर देखो, जब भी ऐसा सवाल आएगा आपको करना क्या हुआ है, अब जब बढ़ा हुआ मूल्य आपको निकालना पड़ेगा तो कितना होगा, जो बढ़ा हुआ मूल्य है वह कितना है, तैंतीस रुपया है। अब पहले कितना था, सत्ताईस दशमलव पाँच रुपया था, तो तैंतीस, तैंतीस में से आपको क्या करना है, सत्ताईस दशमलव पाँच घटाना है, तो सत्ताईस दशमलव पाँच लिख लो। अब इसके ऊपर दशमलव नहीं तो दशमलव इस तरह से शून्य लिखो समझने के लिए। और जब घटाओगे तो इससे उधार मांगेगा, दस में से पाँच गया पाँच आ जाएगा, यहाँ बचेगा दो, इससे उधार लेगा बन जाएगा कितना बारह। अब बारह में से सात घटाओगे कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। यहाँ पर दशमलव है तो यहाँ पर दशमलव लगा लो, यहाँ पर बचेगा दो, दो में से दो में से दो गया कितना आ जाएगा, शून्य आ जाएगा, यानी पाँच दशमलव पाँच आया है। तो पाँच दशमलव पाँच रुपया क्या हुआ है, बढ़ा है। कितना बढ़ा है, अगर आपसे कोई पूछे, इतना नीचे माइक कैसे है, अगर आपसे कोई पूछे डीजल का मूल्य पहले सत्ताईस दशमलव पाँच रुपया था, अब उसका मूल्य बढ़कर तैंतीस रुपया हो चुका है, तो कितना रुपया बढ़ा हुआ है, तो कैसे निकालोगे, बढ़ा हुआ मूल्य माइनस घटा, अरे बढ़ा हुआ मूल्य में से घटा हुआ मूल्य को घटा देंगे तो पता चल जाएगा कितना रुपया बढ़ा है। तो बढ़ा हुआ मूल्य कितना था, तैंतीस रुपया, और जो पहले का मूल्य था यानी सत्ताईस रुपया था, तो तैंतीस में से सत्ताईस घटा दोगे तो कितना रुपया बढ़ा है पता चल जाएगा। बातें समझ में आई? यानी पाँच दशमलव पाँच रुपया बढ़ा है। अब कैसे, अब प्रतिशत आपको बताना है। यहाँ पर पूछा है डीजल के मूल्य में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है। अब प्रतिशत वृद्धि कैसे निकाला जाता है इसको देखो, बढ़ा प्रतिशत बराबर क्या हो जाएगा, बढ़ा मूल्य बटे पहले का मूल्य गुणे सौ। तो बढ़ा मूल्य कितना है, पाँच दशमलव पाँच रुपया बढ़ा है, पाँच दशमलव क्या, पाँच दशमलव पाँच लिख लेंगे। अब पहले का मूल्य कितना है, पहले का मूल्य सत्ताईस दशमलव पाँच है, तो यहाँ पर सत्ताईस दशमलव पाँच लिख लेंगे। अब इसमें सौ से हम क्या करेंगे, गुणा कर देंगे। अब ये देखो, इसमें एक अंक के बाद दशमलव है, इसमें भी एक अंक के बाद दशमलव है, हम क्या करेंगे, दशमलव को दूर कर लेंगे। कैसे, पाँच दशमलव पाँच बटे कितना है, सत्ताईस दशमलव पाँच। अगर हम इसमें दस से गुणा करें, एक अंक के बाद दशमलव दस से गुणा करोगे, इसमें भी एक अंक के बाद दशमलव है तो इसमें भी दस से ही गुणा करोगे। जितना आप ऊपर गुणा कर रहे हो उतना ही नीचे गुणा करना पड़ेगा। तो ये कितना हो जाएगा, अगर आप गुणा करोगे तो ये हो जाएगा पचपन बटे कितना हो जाएगा सत्ताईस, दो सौ पचहत्तर हो जाएगा। तो इसे हम लिखेंगे पचपन बटे कितना हो जाएगा, दो सौ पचहत्तर हो जाएगा। आगे गुणे सौ है तो गुणे सौ कर लो। अब इसे काट पीट के सरल कर लो। अब इसे अगर पाँच से काटोगे पाँच के पाँच, पाँच के पाँच, इसे काटोगे कितना हो जाएगा पाँच पचे पच्चीस, अब बचेगा दो, बन जाएगा पच्चीस, फिर पाँच पचे पच्चीस। और ग्यारह से काट दो डायरेक्ट ग्यारह पचे पचपन हो जाएगा, पाँच से सौ काट दो पाँच के बीस, पाँच बीस में सौ हो जाएगा। तो कितना आया है, बीस आया है। तो हमसे क्या बोला था, कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, तो बीस के सामने प्रतिशत का चिन्ह लगा दो, बीस परसेंट की वृद्धि हुई है। मजा आया कि नहीं ऐसे सवालों को? तो जब भी ऐसा सवाल पूछेगा आप इसी तरह से क्या करिएगा, करिएगा।
चलिए अगला अगला प्रश्न लेता हूं। अगला प्रश्न है, उसमें शायद प्रतिशत कमी बताना है। प्रतिशत कमी, चीनी का मूल्य पहले कितना था? सोलह रुपया था, सोलह रुपया प्रति किलोग्राम था, उसका मूल्य घटकर चौदह रुपया प्रति किलोग्राम हो गया। चीनी के मूल्य में कितने परसेंट की क्या हुई है? कमी हुई है, यानी हम लोगों का फायदा हुआ है, दुकानदार का घाटा हुआ है। अब हम लोग चौदह रुपया में चीनी खरीद लेंगे, पहले सोलह सोलह रुपया में खरीदते थे, अरे सॉरी पहले सोलह रुपया में खरीदते थे, अब हम लोग चौदह रुपया में चीनी खरीद के क्या चाय पी लेंगे, काफ़ी बना लेंगे। अब यहाँ पर घटा हुआ मूल्य कैसे निकालोगे, जरा यहाँ पर ध्यान देना। पहले मूल्य कितना था? पहले मूल्य कितना था? सोलह रुपया था, सॉरी अरे यार चीनी का मूल्य सोलह रुपया था, उसका मूल्य घटकर कितना? चौदह रुपया आ गया। तो पहले मूल्य कितना था? सोलह रुपया था, घटा हुआ मूल्य यहाँ पर घटकर कितना गया? चौदह रुपया। अब घटा लो, सोलह में से चौदह घटाओगे दो, यानी दो रुपया क्या हुआ है? घट गया है। तो ये बस इसी की जरूरत थी। अब घटा हुआ मूल्य कितना है? दो रुपया है। पहले का मूल्य कितना है? सोलह रुपया है। अब यहाँ पर प्रतिशत निकालना है तो इसी में सौ से गुणा कर दो। अब यहाँ पर दो से काटो, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, इसको काटोगे दो चौके आठ हो जाएगा, दो पंचे दस पचास आ चुका है। चार से पचास को काटोगे कितनी बार में कटेगा? पच्चीस चौके सौ होता है ना, चार पच, अरे यार दो दूना चार हो जाएगा, इसको काटोगे दो दूना चार, आ, दो दूना चार, और दो पंचे दो पंचे दस हो जाएगा। अब पच्चीस बटे कितना आ चुका है? दो आ चुका है। अब यहाँ पर पच्चीस बटे दो आ चुका है, तो पच्चीस में अब आप दो से भाग दोगे तो कितना आ जाएगा? देखो पच्चीस में अगर आप दो से भाग दोगे तो बारह दशमलव कितना आ जाएगा? पाँच आएगा। अब बारह दशमलव पाँच आ चुका है, आपको क्या निकालना है? कितने प्रतिशत की कमी है? प्रतिशत कमी है तो बस इसी के सामने परसेंट का चिन्ह लगा दो। बारह दशमलव पाँच परसेंट की क्या हुई है? कमी हुई है, बस इतना ही था। तो मैंने आज काफ़ी अच्छे तरीके से आपको प्रतिशत के काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल बताए हैं। आशा करता हूँ आपको समझ में भी आया होगा और मज़ा भी आया होगा। तो आप ध्यान से शुरू से लेकर वीडियो को फिर से देखिएगा, जो चीज़ें ना समझ में आई हो तो अच्छे से समझ में आ गई हैं। और जिन बालकों को समझ में आ गया है वो क्या काम करिएगा, अपनी किताब से ऐसे प्रश्नों को खोज कर लगाइएगा, वरना इन्हीं प्रश्नों को फिर से लिख करके आप खुद से सवाल को सॉल्व करिएगा, जो उत्तर आया मैच कर लीजिएगा। बाकी वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। मिला जाए नेक्स्ट क्लास में किसी अन्य टॉपिक के साथ। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching, I love you.